तो हलो फ्रेंट्स नमस्ते आज देखिए यह कृष्ण कमल का पोधार बहुत ही शांदार इस पे फूल बहुत सारे खीले हुए है यह देखिए और बहुत सारी कलिया भी आ रहे हैं नीचे भी कुछ है और कुछ यह देखिए और कुछ फूल जो है नीचे की तरफ है वह यहा करते हैं अशे तो कि इसके साथ ही या देखिए एग गिलोए भी है अधि लट उट रहा है तो अब हमने बनदा दिया अब इसका पूरा टार बांदेंग यह देखिए इस तरह कामने एक बांस लगा दिया है यह से यह तो यह लगी दोस्तों इस तरह से हटनुमा सेप बना आप हम इसको जो भी हमारे बेल वाले इस सब फूल है इनको इसी पर चढ़ा देंगे और इंगी ब्रांचे इसको भी हमें इससे ही चढ़ा देंगे ऊपर और इस साइड इसको प्लास्टिक से थोड़ा सा कवर कर देंगे ताकि नीचे हम वह पौधे रख सके जिसको पानी कम चाहिए या नहीं चाहिए बारिस के दीनों में झाल तो दोस्तों सभी बेल वाले पोधों के तरह के लिए इस तरह का इस्ट्रक्चर त्यार कर सकते हैं चाहें हो सब्जी हो चाहें फूल हो किसी तरह के जो बेल वाले हैं जैसे देखिए हमने इसको बांद दिया है अच्छे से कृष्णी कमल और यह गिलो है यह दोनों को मैं इसी स्ट्रक्चर पर चड़ाऊंगा यह ऐसे ही मैंने तार से बांद आया है इसको और बीच में एक बांस लगा दिया और भी इसमें बांस लगाया जा सकता है लेकिन और उसके बाद यह आलमंडा है और यह भी बेल नुमा है देखिए बहुती शांदार इससे फ्लारिंग होती है और यह भी बेल इसको चड़ जाएगा इस तार पूरी तरह से फैल जाएगा कर दो जाएगा कि यह देखिए दोस्तों इसको बांस के साहरे हमने उपर चड़ा दिया है और दूसरा इदर कृष्णी कमल का पोदर इसको भी हमने बांस के साहरे उपर चड़ाने का कोशिस किया है यह देखिए और फूल खिल रहा है अभी है अभी यह एक गंटे और देड़ घंटे बाद पूरा खिल जाएंगे अभी सुबह के अच्छे बज रहे हैं और यह लगभग आट नो बजे खिलते हैं तो ठीक है दोस्तों यही शेयर करना था थैंक्स पर वचिंग दिस वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें बाद है अभी गार्णिंग टेक्क्रेव रहे हैं झाल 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 झाल झाल झाल